नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिजवान अंसारी और आप देख रहे हैं Aaryaa News. चलिए रुक करते हैं दिन की दस बड़ी खबरों का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए इटली गए थे, जहां उनका गर्मजोशी के साथ स्वागत हुआ। दुनिया के शीर्ष नेताओं के बीच उनकी दीवानगी भी देखने के लिए मिली। आपको बता दें कि लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद यह उनकी पहली विदेश यात्रा थी। पीएम मोदी ने इस दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन सहित दुनिया के कई बड़े नेताओं से बातचीत की। जम्मू कश्मीर में हुए आतंकी हमले के बाद गृह मंत्री अमित शाह ने सुरक्षा की स्थिति को लेकर एक रिव्यू किया है। शाह ने हाई लेवल मीटिंग बुलाई है। इन हमलों में नौ तीर्थयात्रियों और एक सीआरपीएफ जवान की मौत हो गई है और सात सुरक्षाकर्मी के समेत कई अन्य भी घायल हुए हैं। वहीं भारतीय सैनिकों ने भारी मात्रा में हथियार भी बरामद किए हैं। नीट यूजी पर बात करते हुए केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि नीट यूजी जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं के आयोजन में किसी भी प्रकार की गड़बड़ी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अगर इसमें कोई भी खामी या गड़बड़ी पाई गई तो परीक्षा आयोजित करने वाली संस्था एनटीए की जवाबदेही तय की जाएगी। शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नीट विवाद पर कहा कि छात्रों की चिंता पर निष्पक्षता और समानता के साथ दूर किया जाएगा। लोकसभा चुनाव खत्म होने के बाद congress और आम आदमी पार्टी ने एक दूसरे के गठबंधन को बाय बाय बोल दिया है। इस बीच दिल्ली में भीषण गर्मी के कारण जल संकट की समस्या बन गई है, जिसको लेकर भाजपा पहले से ही हमलावर थी और लेकिन अब congress ने भी आम आदमी पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। दिल्ली के कृष्णनगर इलाके में congress के प्रदेश अध्यक्ष मटका फोड़ प्रदर्शन किया और सरकार से गंभीर सवाल पूछे। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को शनिवार सुबह अचानक से तबीयत खराब होने के कारण अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। बताया जा रहा है कि सुबह उठने पर उनके हाथों में तेज दर्द की शिकायत हुई। दर्द बढ़ने पर उन्हें पटना के मेदांता अस्पताल में ले जाया गया। अस्पताल के डॉक्टरों के मुताबिक नीतीश कुमार का इलाज मेदांता के हड्डी रोग विभाग में चल रहा है। वहीं केंद्र की मोदी सरकार में मंत्री बनने के बाद जेडीयू के नेता राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह पहली बार पटना पहुंचे। एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने आरजेडी नेता तेजस्वी यादव पर जमकर हमला बोला। जेडीयू को मिले मंत्रालय को झुंझुना बताए जाने वाले बयान पर ललन सिंह ने मुहावरे के जरिए तेजस्वी पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि बिल्ली के भाग्य से छींका नहीं टूटता है। मोदी कैबिनेट में हम पूरी तरह से संतुष्ट हैं। दरअसल तेजस्वी यादव ने केंद्रीय मंत्रिमंडल के विस्तार पर तंज कसते हुए कहा था कि बिहार और जेडीयू को झुंझुना पकड़ा दिया गया है। उधर लोकसभा चुनाव के खराब प्रदर्शन को लेकर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस के नेता इंद्रेश कुमार के बयान पर इस वक्त हंगामा मचा हुआ है। आरएसएस ने खुद को इस बयान से अलग कर लिया है। अब योग गुरु बाबा रामदेव ने भी प्रतिक्रिया इस पर अपनी सामने दी है। उन्होंने कहा है कि भगवान राम सबके हैं और देश भी सबका है। देश में विभाजन का बीज बोने वाले राष्ट्र की एकता के लिए अच्छा नहीं है।
छत्तीसगढ़ के नारायणपुर में नक्सलियों पर बड़ा एक्शन लिया गया है। सुरक्षा बलों के साथ मुठभेड़ में आठ नक्सली ढेर हो गए हैं। पुलिस ने बताया कि इस घटना में एक जवान शहीद और दो अन्य सुरक्षाकर्मी घायल हो गए हैं। मुठभेड़ चार जिले नारायणपुर, कांकेर, दंतेवाड़ा और कोंडागांव में हुई, जहां कई दिनों से ऑपरेशन चल रहा था। बॉलीवुड एक्ट्रेस आलिया भट्ट का एक और डीप फेक वीडियो वायरल हो रहा है। आलिया के इस डीप फेक वीडियो ने फैंस को परेशान कर दिया है। आलिया का ये जो डीप फेक वीडियो अब वायरल हुआ है वो गेट रेडी विद मी का वीडियो है। इस डीप फेक वीडियो पर अब तक 20 मिलियन से ज़्यादा लोग देख चुके हैं। वीडियो को वायरल होने के बाद लोगों ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई को गलत इस्तेमाल को लेकर चिंता भी जताई है। उधर आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप के 2024 ग्रुप स्टेज के बाहर होने के बाद पाकिस्तान क्रिकेट टीम को लेकर हाय तौबा मची हुई है। पाकिस्तान भारत के समय ग्रुप ए में शामिल था, लेकिन वह तीन में से सिर्फ एक ही मैच जीत पाया। वहीं अमेरिका ने चार मैच में से पांच अंक जुटाकर अब की बार इतिहास रचते हुए सुपर एट में अपनी जगह बना ली है। इस तरह पाकिस्तान टीम ग्रुप चरण में अपना अंतिम मैच खेले बिना ही वह सुपर एट से बाहर हो गई है। तो ये थी आज की दस बड़ी खबरें। आप बताइए हमें कमेंट करके कि किस तरह लगी आपको हमारी ये वीडियो, और देखते रहिए Aaryaa News.